हमारी जीब को जो बाता है वही हम खाता है और इसी के चक्कर में काफी आनली डायेट हम फॉलो करना शुरू करतेते हैं जैसे कि बर्गर जो oily packaged food होता है और इसकी वज़े से इतना oily substance हमारे अंदर जाता है जिसकी वज़े से हमारा जो heart है उस पर pressure create होता है और कई बार heart failure भी हो को मिलती है ट्रांस fatty acids के वज़े से अगर हम world health organization की recent report देखे तो 5 billion लोग जो है elimination की बात की थी 2018 में और elimination target set किया गया था 2023 का अब आपके अमन में सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये तो हम बात कर रहे हैं कि यार इतनी मौत हो रही है इतने लोग मर रहे हैं heart diseases हो रहे हैं trans fat की हम इतनी बात कर रहे हैं तो क्या सारे fats unhealthy होते हैं क्या हमें fats खाना ही नहीं चाहिए और ये जो trans fat है जो specifically यहाँ पर WHO जिसकी बात कर रहा है ये क्या है तो इन सभी जीसों को विस्तार में आज के इस वीडियो में हम देखने वाले आपके सारे doubts यहाँ पर clear हो जाएंगे और आज से ही आप healthy diet जो है उसकी तरफ बढ़ना शुरू कर दोगे वीडियो शुरू करें उससे पहले mmacademy app आप डाउनलोड जरूर कीजे यहाँ पर आपको various courses देखने को मिलते हैं highest quality content है जो आपको UPSC और बाकी state PSC के लिए कफी ज़ादा काम आता है तो यहाँ पर आपक बहुत जरूरी है कि micro, macro जो nutrients है वो आपके शरीर को कैसे मिले आपका body structure कैसा है जिसे साबसे आपको personal training दी जाए उसी तरीके से यहाँ पर भी personal coach के जिरिये आपको यहाँ पर training दी जाती है कि कैसे आप पढ़ना है कितना पढ़ना है कितना revise करना है क्योंकि हर किसी के शमता ज बाते हैं हमारे topic पर जो की है trans fat के बारे में trans fat यह एक form of unsaturated fat है जो की food में present रहता है अब यहाँ पर आप देखोगे तो fats क्या हमारे शरीर के लिए हानी कारग है सारे fats हानी कारग है जी नहीं कुछ ऐसे fats है जो हमारे शरीर को जिसकी जरूरत बढ़ती है लेकिन कुछ ऐसे fats होते हैं जिसके वज़े से हमारे शरीर जो है वो और जादा बत्तर हो जाता है जिसके वज़े से अलगलग diseases हो जाते हैं और जिससे मौद भी हो सकती है उसमें से एक है trans fatty acids यह meat में जो dairy products होते हैं उनमें महजूद होता है for example अगर हम butter की बात करते तो उसमें 3% of trans fatty acids जो है वो अब macronutrient क्या होते हैं जो overall हमारे शरीर के लिए important है उसमें हमें fats carbohydrates and protein protein तो आप सभी को पता है अगर आप gym जाते हो तो protein तो आप हर बार सुनते ही होगी कि protein जो हो खाना ही पड़ेगा बाकी अगर हम देखते हैं तो बाकी जो vitamins होते हैं यह सारी जीजे हमारे शरीर के लिए important होती है fat जो ही major source होता है हमारे लिए energy का और आपकी जो body है absorbs vitamin उसके लिए काफी fat जो हो help करता है इसका मतलब यह है कि fat की आपके शरीर को जरूर जरूर पड़ती है ऐसा नहीं हो सकता है कि आप fats को अपने शरीर से completely eliminate कर दो fat जो है mostly solid होता है room temperature पर है ना fat जैसे कि lipids generally insoluble होत में तो यह अगर हम बात करते हैं fats की तो उसमें हमें 10 types देखने को मिलते हैं एक है saturated fat दूसरा है unsaturated fat और तीसरा है trans fat अब यह जो संखलिया यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है यह आप अच्छी तरह के समझ लीजिए यह आप समझ लोगे तो पूरे आपके फंडे जो ह आपको देखने को मिल रहे है इसमें कुछ O component जो है वो भी हापर आ रहा है अब saturated में क्या होता है कि complete संकली जो है वो बनी वही होती है कोई भी संकली आपर खाली नहीं है सारी संकली आपर पूरी बनी वही है और इसलिए यह इसी shape में मतलब rail गाडी का जो डबबा होता है उ complete rail गाडी के डबबे जैसा और इसलिए इसका जो structure है वो पुछ इस तरीके का हमें देखने को मिलता है complete सीधा सीधा इसका structure होता है ठीक है यह हो गया saturated fat वही अगर हम बात करते हैं unsaturated fat की मतलब क्या है मतलब इसमें कुछ H component जो है वो छूटे हुए है अब कहाँ पर है तो य यहाँ पर क्या है double bond जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है अब double bond यहाँ पर है इसके वज़े से क्या होते है संकली जो है यहाँ पर bend हो जाती है मतलब यहाँ पर आपको सिधा जो rail काडी का डबबा था वैसा नहीं होता है यहाँ पर किस तरीके का होता है unsaturated इसम और poly में क्या होता है कि दो-दो यहाँ पर मोडे वे रहते हैं तो मतलब basically क्या है कि यह जो हमें देखने को मिल रहा है इसमें gap नहीं होती है saturated इसमें unsaturated इसमें हमें जो gap है वो basically यहाँ पर दिखाई देती है और वही अगर हम बात करते है trans fat की तो इसमें difference क्या है देखे इस इसमें भी edge content जो है वो यहाँ पर missing है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर edge missing है यहाँ पर edge missing है लेकिन जो unsaturated होता है उसमें edge दूनों एक ही side होते हैं दूनों एक ही side में है लेकिन जो trans होता है उसमें क्या होते है उसमें एक side इधर है और एक side इधर है मतलब यहाँ का और यहां का opposite side का edge जो है वो missing है और वहां बन जाता है यह trans fat वहां क्या बन जाता है trans fat और यहां पर भी आप देखोगे तो rail गाड़ी के डब्बे जैसा ही यहां पर हमें जो component है वो देखने को मिलता है तो इस तरीके से यहां पर जो तीनों fat से इसका difference यहां पर आपको पता जलगे है completely saturated है यहां पर edge जो है वो missing है लेकिन edge कहां पर एकी side में missing होता है same side edge missing है वो है unsaturated और इसमें जो bending है मतलब basically gaps है वो यहां पर होती है और तीसरा है trans fat जहां पर edge opposite side में missing है same rail gari का डबबा यहां पर बन रहा है मतलब यहां पर भी कोई भी जो यह है same gap जो है वो दिखाई दे रही है gap basically नहीं होती है यह हो जाता है यहां पर trans fat और इसी वज़ए से यहां पर जो unsaturated fat है अब सोची यहां पर gaps है तो gap है तो यहां पर membrane के जरीए काफी easily जो चीज़ें है वो pass हो सकती है काफी अच्छे से pass हो सकती है और इसलिए unsaturated fat होता है यह healthy माना जाता है और जो saturated fat है यह इससे कम healthy माना जाता है और trans fat तो भाई बिलकुल ही healthy नहीं होता है तो यह सबसे जदा honey करक मारा जाता है अब यहां पर आप देख सकते हो पूरा है यहां पर table जो है वो दिया हुआ है काफी अच्छा तरीके का यहां पर आप देखो के saturated यहां पर trans and यहां पर unsaturated में आप देखिए mono unsaturated है poly unsaturated mono में क्या है एक ही double bond था लेकिन poly में क्या होता है दो double bond जो है वो देखने को मिलते हैं इसलिए यहां पर देखिए एक ही bending है यहां पर यह double bending जो है वो दिखाई दे रहा है इसमें multiple double bonds होते हैं even ज़ादा bent होता है ये भी liquid होता है room temperature में इसमें आप देखोगे तो ये अपर olive oil है याना जो भी healthy oil है जो आपके शरीर को जिसकी जरुवत है वो हमें देखने को मिलता है और ये moderate intake अगर इसका होता है तो यहाँ पर ये heart disease को reduce भी करता है जो bad ये है उसको lower करता है अच्छा जो HDL है उसको यहाँ पर raise करता है बढ़ाता है जो आपके शरीर के लिए अच्छा है वही poly में अगर हम देखते है तो moderate intake जो है यहाँ पर heart disease को reduce करता है है ना ये जो omega 3 omega 6 से ये ratio काफी अच्छा होता है आपके heart के लिए basically unsaturated fat अगर आप ले रहे हो तो आपके शरीर के लिए काफी अच्छा होता है या ना इसलिए आप देखोगे तो कहीं पर भी आप add भी देखते हो तो भाई ये वाला fat आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा है तो अब आप जब भी add आईगी तो ये content देखिए उसमें content कौन सा दिया हुआ है unsaturated में mono unsaturated है polyunsaturated कौन सा दिया हुआ है वही अगर हम saturated fat देखते हैं तो ये आप बहुत जादा खाते होंगे इसमें dairy products आते है coconut oil आता है इसमें red meat जो है वह हमें देखने को मिलता है इसमें कोई भी double bond ने क्योंकि complete saturated है straight structure होता है rail gadi के डब्बे जैसा है solid होता है ये room temperature पे इसलिए ये सारे ही चीज़े आपको solid दिखाई देगी ये heart disease जो है उसको increase करता है total cholesterol जो इसमें increase होता है और वही अगर हम बात करें trans fat की तो इसमें एक या जादा double bond जो हमें देखने को मिलते है straight structure सबसे बड़ा problem यह है कि straight structure होता है और इसमें आप देखो कि ये सब जो chicken pie है जो भी मतलब जो processed food है जो oily है जो unhealthy तरीके से पकाया गया है वो सारी जीज़े इसमें हमें देखने को मिलते है जो भी आप unhill दिखा रहे है और जो जबान के लिए आपको अच्छा लग रहा है वो सारी जीज़े इसमें आती है trans fat में और ये काफी ज़दा heart disease को increase कर देता है और यहाँ पर जो LDL है जो खतरनाक है जो खराब है उसको बढ़ा देता है और जो HDL है उसको घटा देता है यह भली saturated जो है दोनों को बढ़ा रहा है लेकिन यह बूरे को बढ़ा रहा है और इसको कम कर रहा है जो stroke है diabetes है उसकी भी risk यहाँ पर काफी ज़दा इसके वज़े से बढ़ जाती है तो यह सबसे हानिकारक जो है वो हमें देखने को मिलता है तो saturated जो अभी हमने देखा है आपर single bond पूरा maximum number of hydrogen संपन्न होता है और यह recommend करते हैं diet low in saturated fat क्योंकि unsaturated fat ज़्यादा healthy होता है इसलिए इसको ज़्यादा दिया जाता है तवज्यो as compared to saturated वही unhealthy अगर हम देखते हैं तो उसमें हमें देखने को मिलता है saturated and trans fat mostly animal, meat, dairy यह सारे products में होता है जो trans fat है वो यहाँ पर LDL जो खतरना के उसको बढ़ा देता है तो यह चीज काफी हानिकारग हो जाती है सारी चीज़े अभी हमने आपर देखी है तो अगर आपको कोई exam में लिखना है तो उसके लिए आपर points हो है वो भी मैंने आपर दे दिये है काफी अच्छे तरीके से आप points के तुरू यहाँ पर लिख सकते है तो यह चीज यहाँ पर हो जाती है हाला कि government भी काफी सारे majors ले रही है लेकिन स्टिल यहाँ पर जब तक हम हमारी diets को change नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता है तो अब आप मुझे पताईए कि क्या आप आपकी diet change करोगे और आप जिसको भी अपना close मानते हैं उसको वीडियो शेयर कीजिए जैसे कि awareness spread हो और trans fat जो हमार diet में हम ले रहे हैं उसको यहाँ पर कम कर दें और हमारी health को यहाँ पर better बनाए तो वीडियो पसंद आते हैं तो share ज़रूर कीजिए चैनल को subscribe कीजिए मिलते हम अगले वीडियो में चैनल